Hey alright guys, welcome back to our YouTube channel eSabaq. So this is our lecture number 36 of our lacture series on 8th class political science. So आज का जो हमारा लेक्चर है, हम इस लेक्चर के अंदर जो चैप्टर नंबर फोर है, चैप्टर नंबर फोर को हम अंडरस्टैंड करने वाले हैं। हमने जो पहला जो चैप्टर लेक्चर बनाया था, यानी लेक्चर नंबर थर्टी फाइव, आप उस लेक्चर को पहले जाकर देखिए, क्योंकि उस लेक्चर के अंदर यानी लेक्चर नंबर थर्टी फाइव के अंदर जो पार्ट थर्टी फाइव है उसके अंदर हमने इस लेक्चर के बारे में इंट्रोडक्शन दी है। यानी जो हम पढ़ने जा रहे हैं इस चैप्टर के अंदर क्या क्या हम पढ़ने जा रहे हैं वो सब हमने बताया था उस लेक्चर के अंदर। सो आज के इस लेक्चर के अंदर हम कुछ मज़ीद जानने की कोशिश करेंगे इस चैप्टर के बारे में। जिस तरह मैंने आपसे कहा था कि लॉज क्या होते हैं, कानून क्या होता है। देखो, जो हमारे पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट के अंदर जो लोग बैठे हैं वो लॉ बनाते हैं। यानी जो लोग पार्लियामेंट के अंदर हम जिनको हम जो इलेक्ट करके भेजते हैं, जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, जो डिफरेंट कंस्टिट्यूंसी से जाते हैं। जिस तरह मैं अगर जम्मू कश्मीर की बात करें करूँ तो यहाँ से जो लोकसभा के अंदर पाँच मेंबर जाते हैं और राज्यसभा के अंदर चार मेंबर जाते हैं। ये जो मेंबर होते हैं ये बैठकर हमारे लिए, हमारी स्टेट के लिए और जो आ, हमारी जो पूरी कंट्री है उसके लिए लाज बनाते हैं और इन लाज के तहत हम चलते हैं। और हमारे जो स्टेट के अंदर लेजिस्लेटिव असम्बली होती है, जिनमें हम आपने नाम सुनाएँगे एम एल ए, तो कभी किसी किसी स्टेट के अंदर एम एल सी होते हैं। तो ये सब मिलकर यहाँ पर लाज बनाते हैं स्टेट के लिए। और कुछ जो सब्जेक्ट होते हैं वो यूनियन लिस्ट के अंदर आते हैं और कुछ जो होते हैं वो स्टेट लिस्ट के आते हैं अंदर आते हैं और कुछ कंकरेंट लिस्ट के अंदर आते हैं। तो इस तरह ये तीनों के ऊपर जो लाज बनते हैं वो ये सब जो पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर होती है ये मिलकर बनाते हैं। तो इनको लॉ कहते हैं। और लॉ जो कानून जो होता है, ये कानून हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि कानून अगर होगा तो कानून के हिसाब से हम अपने कंट्री के अंदर रह रहेंगे और हम अपनी कंट्री के अंदर अपनी लाइफ बसर करेंगे। सो, यहाँ पर एक हमें सिचुएशन बताई गई है। इस सिचुएशन के अंदर आपको पता चलेगा कि लॉ जो है वो सब के लिए क्यों बराबर है। यहाँ से जो हमारा टॉपिक है, अगर हम मैं टॉपिक की बात करूँ तो टॉपिक जो है वो है do laws apply to all. क्या जो लाज हैं, जो कानून है वो हर एक के लिए अप्लाई होता है? क्या लॉ जो है वो सब के लिए बने हैं? क्योंकि एक कंट्री होती है, कंट्री के अंदर अमीर लोग भी होते हैं, पोर पोर भी होते हैं और जो यहाँ पर रिच भी होते हैं, यानी अमीर भी होते हैं और गरीब भी होते हैं। तो आपको आप आपको एक आपके लिए क्वेश्चन है कि जो लॉज होते हैं वो क्या सबके लिए यहाँ पर अप्लाई किए जाते हैं, सेम अप्लाई होते हैं? तो यहाँ पर एक सिचुएशन है, हम सिचुएशन पढ़ेंगे उसके बाद हमें समझ आएगा कि लॉज क्यों सबके लिए, क्या लॉज सबके पर अप्लाई होते हैं। तो यहाँ पर एक है कि government official help his son go into hiding because his son has been given a ten year jail sentence by a district court for a crime that he has committed. यानी एक जो गवर्नमेंट ऑफिशियल है उसका एक सन है, उसका एक बेटा है, उसको दस साल की यहाँ पर जेल हुई है और जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है उसने यहाँ पर इसको दस साल की जेल दी है। इसलिए जो गवर्नमेंट ऑफिशियल जो है वो अपने बेटे को यहाँ पर छिपा देता है क्योंकि उसके उसके बेटे ने एक क्राइम कमिट किया था।
सो, यहाँ पर जो ये गवर्नमेंट ऑफिशियल का जो एक्शन है क्या ये एक्शन उसका जो राइट है क्या उसके उसका अपने बच्चे को छुपाना राइट है? Should his example his son be exempt from क्या उसका जो सन है वो लॉ से क्या उस उस पर लॉ अप्लाई नहीं होता है? क्या उस पर लॉ अप्लाई नहीं होता है? क्या वो लॉ से वो है? हिज क्या उस उस वो लॉ क्या लॉ उस पर इसलिए अप्लाई नहीं होता है क्योंकि वो उसका पापा जो है उसका फादर जो है वो इकोनॉमिकली ठीक है और और पॉलिटिकली पावरफुल है यानी इकोनॉमिकली और पॉलिटिकली पावरफुल है। सो ये क्वेश्चन है हमसे किया गया हमें अब समझ आने वाला है यहाँ पर ओके तो ये ऊपर से जो हमें पता चलती है कि ये जो ऊपर वाली सिचुएशन जो है, यहाँ पर एक गवर्नमेंट ऑफिशियल जो होता है, वो अपने सन को यहाँ पर हाइड कर देता है। तो ये क्लियर कट एक वायलेशन ऑफ़ लॉ है, क्योंकि ये कानून की खिलाफ वर्जी इसको माना जाएगा। तो आपने अपने पहले यूनिट के अंदर पढ़ा होगा कि कॉन्स्टिट्यूंट असम्बली जो थी, यानी कॉन्स्टिट्यूंट असम्बली जिन्होंने हमारी कॉन्स्टिट्यूशन लिखी, उन्होंने एक चीज़ पर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया और सब इस पर एग्री हुए कि जो लॉ है जो भी यहाँ पर इंडिपेंडेंट इंडिया के अंदर कोई भी पर्सन यहाँ पर आर्बिट्ररी एक्सरसाइज ऑफ़ पावर नहीं करेगा, यानी Constituent Assembly were agree that there should be no arbitrary of arbitrary exercise of power यानी जिन जिन लोगों के पास पावर होगी, वो अपनी पावर की का आर्बिट्ररी यानी अपने हिसाब से उस, उसके पावर का इस्तेमाल, अपने पावर और अथॉरिटी का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं इंडिपेंडेंट इंडिया के अंदर। और यहाँ पर एक बात और कही गई थी कि जो they they therefore instituted several provision the constitution that would establish the rule of law. तो यहाँ पर एक और कंसेप्ट हमारे सामने आता है रूल ऑफ़ लॉ, यानी वो जो कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली के जो मेंबर थे उन्होंने एक चीज़ को यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एक प्रोविज़न यहाँ पर इंस्टीट्यूट किया कि यहाँ पर रूल ऑफ़ लॉ होना चाहिए। अब रूल ऑफ़ लॉ का मतलब क्या है? रूल ऑफ़ लॉ का मतलब होता है कि सब जो लोग होते हैं वो लॉ के सामने सब बराबर होते हैं, चाहे वो कोई डॉक्टर हो, कोई मास्टर हो, कोई यहाँ पर टीचर हो, कोई यहाँ पर सोल्जर हो, कोई भी पर्सन यहाँ पर हो, कोई एमएलए हो, कोई प्रेसिडेंट हो, एमएलसी हो, पीएम हो, सब लॉ के अंदर सब बराबर हैं। और जो कानून है यानी वो लॉ है वो सबसे ऊपर है, सब नीचे हैं, कानून ऊपर है। और सब जो भी हैं यहाँ पर, जो भी अपने अपने जिन जिन को यहाँ पर यहाँ पर जिस जिसकी जो कंट्री, एक एक कंट्री के अंदर जो भी लोग रहते हैं वो जो अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं वो इस हिसाब, इस लॉ के हिसाब से यहाँ पर चलेंगे, ठीक है ना। ये रूल ऑफ लॉ होगा, कानून का यहाँ पर रूल होगा, ओके। तो इसी को हम रूल ऑफ लॉ कहते हैं। तो लॉ जो है वो the law can not discriminate between person on the basis of their religion, caste और जेंडर, यानी लॉ जो है वो वो किसी वो उस लॉ जो है वो किसी भी पर्सन के साथ, किसी भी पर्सन का डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगा कि वो पर्सन जो है उसका रिलीजन ये है, उसका का, उसकी कास्ट ये है, उसका जेंडर वो है। तो इस हिसाब से, इस बेसिस पर किसी के साथ भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं की जाएगी। What is the rule of the means that is, is that all laws apply equally to all citizens of the country and no one can be above the law. यानी रूल रूल ऑफ लॉ का मतलब होता है कि लॉ जो है, जो भी सिटीज़न इंडिया के अंदर जो भी सिटीज़न रहते रहते हैं, लॉ उन पर इक्वली अप्लाई होगा और कंट्री के अंदर कोई भी पर्सन लॉ से वो नहीं होगा। ना ही कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल लॉ से ऊपर हो सकता है, ना ही कोई वेल्थी जो पर्सन है, जो अमीर लोग हैं, वो ना ही प्रेसिडेंट कंट्री कंट्री का जो होगा वो लॉ से ऊपर नहीं हो सकता, ठीक है ना। कोई भी क्राइम जो है वो आर वायलेशन ऑफ लॉ है हैज़ ए स्पेसिफिक पनिशमेंट, यानी कोई भी क्राइम और जो वायलेशन ऑफ लॉ है उनकी स्पेसिफिक पनिशमेंट है, as well as process through which the guilt of a person has to be established. यानी एक प्रोसेस पूरा बताया गया है कानून के अंदर कि कोई भी पर्सन अगर कोई क्राइम करता है तो उस क्राइम की क्या सज़ा है और किस हिसाब से उसको सज़ा देनी है, वो सब यहाँ पर इस्टेब्लिश्ड है। But was it like like this, तो हमसे क्वेश्चन पूछे पूछा गया क्या ये ऐसा होता है। तो अगर हम एंशिएंट इंडिया की बात करें तो एंशिएंट इंडिया के अंदर यहाँ पर इनन्यूमरेबल लोकल लॉज होते थे, यानी बहुत सारे अनगिनत लोकल लॉज होते थे और और कभी कभी ऐसा होता था कि बहुत सारे लॉज जो होते थे वो आपस में ओवरलैप करते थे और डिफरेंट कम्युनिटीज़ जो होती थी यहाँ पर उनको वो different degree of autonomy enjoy करते थे, यानी जो लॉज होते थे हर एक के लिए डिफरेंट डिफरेंट होते थे। ओके, एडमिनिस्ट्रेट एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर लॉज जो होते थे वो हर एक के लिए डिफरेंट डिफरेंट होते थे। कभी कभी ऐसा भी होता था कि कुछ केसेस में दो पर्सन अगर एक ही क्राइम करते हैं तो उनको डिफरेंट डिफरेंट सज़ा मिलती थी। ग्राउंड क्या होता था, डिपेंड यानी डिपेंडिंग करता था कि उनकी कास्ट क्या है, उनकी क्या वो लोअर कास्ट से हैं, तो अगर वो लोअर कास्ट से हैं तो उनको हार्शली पेनलाइज्ड किया जाएगा। तो ये एंशिएंट इंडिया के अंदर ये सिस्टम था। लेकिन स्लोली स्लोली हमें इसमें चेंज होने मतलब इसमें हमें ग्रेजुअली एवालो मिली, यानी इसमें हमें ग्रेजुअली हमें यहाँ पर चेंजिंग मिली। ओके, और ब्रिटिश जो कॉलोनियल रूल था यहाँ पर हमें और बहुत सारा बहुत सारी यहाँ पर तब्दीली मिली इस इस प्रैक्टिस के अंदर। बहुत सारे जो हिस्टोरियंस हैं उनका मानना है कि जो ब्रिटिश यानी ब्रिटिश कॉलोनियलिस्ट जो थे, यानी जो अंग्रेज़ थे, उन्होंने यहाँ पर इंडिया के अंदर रूल ऑफ लॉ इंट्रोड्यूस किया है। यानी रूल ऑफ लॉ किसने इंट्रोड्यूस किया है, बहुत सारे हिस्टोरियंस का मानना है कि रूल ऑफ लॉ जो है जो है इंडिया के अंदर वो ब्रिटिशर ने यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया है। ब्रिटिशर से पहले इंडिया के अंदर रूल ऑफ लॉ नहीं था, यानी सब जो लोग थे वो कानून की नज़र में बराबर नहीं थे। हर एक पर्सन के हर एक कम्युनिटीज़ के लिए अलग अलग कानून होते थे और ये डिपेंड करता था कि उस कम्युनिटीज़ की कास्ट क्या है, उसकी जो उस उसका उसका रिलीजन क्या है, उसकी क्रीड क्या है, सेक्स क्या है, तो ऐसी चीज़ें डिपेंड की जाती थी यहाँ पर, यानी सब यहाँ पर कानून की नज़र में बराबर नहीं होते थे। हिस्टोरियंस है वो disputed this claim on the several grounds, यानी बहुत सारे ग्राउंड्स हैं जिन पर हिस्टोरियंस जो है वो अपना ये नज़रिया यहाँ पर रखते हैं कि क्यों इंडिया के अंदर रूल ऑफ लॉ नहीं था और ब्रिटिशर ने ये रूल ऑफ लॉ दिया। ओके, Two of which include first that colonial law was arbitrary यानी कॉलोनियल लॉ जो कॉलोनियल जो लॉ है वो आर्बिट्ररी था and second that Indian nationalist played a prominent role in the development of legal sphere in British India. यानी एक तो जो कॉलोनियल लॉ जो थे वो आर्बिट्ररी थे और दूसरे जो इंडियन नेशनलिस्ट जो थे, यानी आज़ादी के लिए जो लोग लड़ते थे, जिनको अपने मुल्क से इंडिया से प्यार था they played a prominent role in the developing legal sphere in British India. उन्होंने ब्रिटिश इंडिया के अंदर लीगल स्फेयर जो है, यानी कानून जो है वो डेवलप किया तो इनका बहुत बड़ा रोल है। One example of the arbitrariness that continued to exist as part of British law is Sedition Act of 1870 यानी 1870 का जो जो सेडिशन एक्ट था वो एक बहुत बड़ी आर्बिट्रेरीनेस लॉ लॉ की एग्जांपल है, ठीक है ना। आर्बिट्रेरीनेस होता है मनमानी से, okay. So the the idea of sedition was very broadly understood within this act. तो इस एक्ट के अंदर uh, जो आइडिया है सेडिशन का वो हम ब्रॉडली अंडरस्टैंड कर सकते हैं। Any person protesting the and or criticizing the British government could be arrested without trial. इस लॉ के अंदर कोई भी पर्सन अगर ब्रिटिश गवर्नमेंट को यहाँ पर क्रिटिसाइज़ करता था तो या या ब्रिटिश गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट करता था तो उसको विदाउट ट्रायल यहाँ पर अरेस्ट किया जाता था, यानी उसका उसको अरेस्ट किया जाता था और उस पर कोई भी ट्रायल नहीं चला चलाया जाता था, यानी कोर्ट में उसको पेश नहीं किया जाता था, बस उसको यहाँ पर अरेस्ट करके रखा जाता था। सो ब्रिटिशर की जो ये अथॉरिटी थी, यानी ब्रिटिशर का जो जो ये जो यहाँ पर आर्बिट्ररी जो थी, उनके उनके पास जो पावर थी उसकी जो आर्बिट्ररी थी, उसका मनमानी थी, उसके ख़िलाफ़ जो हमारे इंडियन नेशनलिस्ट थे उन्होंने प्रोटेस्ट करना स्टार्ट किया, उन्होंने इसको क्रिटिसाइज़ करना स्टार्ट किया और इसके ख़िलाफ़ उन्होंने फ़ाइट की, यानी ग्रेटर इक्वलिटी की वहाँ पर उन्होंने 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 फाइटिंग की उसके ग्रेटर इक्वलिटी के लिए और वो यहाँ पर they and they wanted they also began fighting for greater equality and wanted to change the idea, one minute, idea of law from a set of rules that they were forced to obey. यानी जो हमारे नेशनलिस्ट लीडर थे उन्होंने ये जो आइडिया था यानी ओबे करने का, रूल्स को ओबे करने का, इससे इस इस सेट यानी set of rule to obey, इससे फोर्स मतलब फोर्स से जो चीज़ें ओबे की, की कराने वो कराना चाहते थे ब्रिटिशर, उससे उन्होंने चेंज कर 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 उन्होंने लॉ एज एक एक आइडिया दिया लॉ का, जिसके अंदर आइडिया ऑफ जस्टिस था। यानी हमारे जो नेशनलिस्ट लीडर थे उन्होंने जो ब्रिटिशर जिस चीज़ को लॉ कहते थे, ब्रिटिशर का मानना था लॉ हम उस चीज़ को कहते हैं जो एक सेट ऑफ रूल्स होता है और जिसको फोर्सफुली फोर्सफुली ओबे कराया जाता था। लेकिन हमारे नेशनलिस्ट लीडर ने उनको एक आइडिया दिया कि लॉ वो लॉ एक ऐसा सेट ऑफ रूल होता है जिसके अंदर जस्टिस होता है, जिसके अंदर इंसाफ होता है, ना कि उसको फोर्सफुली ओबे कराया जाता है, ठीक है ना। इंसाफ जिस चीज़ के अंदर होगा उसी को हम लॉ कहेंगे। तो By the end of nineteen century अगर हम नाइनटीन सेंचुरी के जो अख्ताम पर अगर हम देखें तो इंडिया के अंदर एक लीगल प्रोफेशन भी यहाँ पर इमर्जिंग होना स्टार्ट हो गया था। और लोगों ने यहाँ पर जो हमारे लीगल प्रोफेशन थे, यानी जो हमारे वकला थे, जो हमारे एडवोकेट लॉयर्स थे और जो हमारे जजेस थे इंडिया के, जो इंडियन बॉर्न थे तो उन्होंने कॉलोनियल कोर्ट यानी ब्रिटिशर कोर्ट के अंदर भी रिस्पेक्ट डिमांड करना, यानी उन्होंने अपने लिए इज़्ज़त यहाँ पर गेन करना शुरू कर दी, ओके? और वो उन्हीं का लॉ यूज़ करके अपने लीगल राइट को, यानी इंडियन के लीगल राइट्स को यहाँ पर बचाते थे, यानी जो ब्रिटिशर के लॉ होते थे उन्हीं को यूज़ करके वो इंडियंस की राइट्स यहाँ पर डिफेंड करते थे, यानी इंडिया के जो लोग थे उनके यहाँ पर राइट डिफेंड कर किए जाते थे उन्हीं के लॉ, यानी ब्रिटिशर के लॉ यूज़ करके, ओके हमारे। और इंडियन जो जजेस थे उन्होंने बहुत बड़ा यहाँ पर ग्रेटर रोल प्ले किया, एक वो अपने जो डिसीजन देते थे वो सब डिसीजन ऐसे डिसीजन होते थे जहाँ पर जस्टिस होता था, कि आइडिया ऑफ जस्टिस होता था। देयरफॉर हम कह सकते हैं there were several ways in which Indian play major role अगर in the evolution of the rule of law during the colonial period, यानी कॉलोनियल पीरियड के अंदर जो लॉ के अंदर जो एवोल्यूशन हुई, जो यहाँ पर चेंजिंग आई, यहाँ पर तब्दीली आई कानून के अंदर, जो पहले जो कानून होता था वो आर्बिट्ररी कानून होता था, फिर उसके बाद यहाँ पर रूल ऑफ लॉ यहाँ पर हुआ। रूल ऑफ लॉ जो है इसके अंदर इंडियन जो है हमारे नेशनलिस्ट जो हैं और जो हमारा लीगल प्रोफेशन है इंडिया का, उसका ग्रेटर रोल है। सो ये हमने पढ़ा कि इंडियन इंडिया का कैसा रोल है और इंडियन नेशनलिस्ट का यहाँ पर कैसा रोल है। With the adoption of the constitution, this document served as the uh, foundation on which our representative begin making laws for the country. यानी जब हमने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसको हमने अडॉप्ट किया तो उसके बाद जो हमारे यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव थे उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन के एक फाउंडेशन स्टोन माना और जो भी लॉज कंट्री के लिए बनते हैं तो कॉन्स्टिट्यूशन के बेस पर ही बनते हैं। यानी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर सब चीज़ें बताई गई हैं, लॉ के यानी कानून जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल है उसके अंदर हर चीज़ बताई गई है और उसको एज ए बेस मानकर कंट्री के लिए लॉ बनते हैं। और हर साल जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव हैं बहुत सारी बिल यहाँ पर पास करते हैं और फिर नए लॉ बनते हैं और फिर जो एग्जिस्टिंग लॉ है, जो पुराने लॉ है उनको अमेंड किया जाता था, उनके अंदर तब्दीलियाँ की जाती हैं। जो हमारी क्लास सिक्स की जो हमारी बुक है उसके अंदर हमने हिंदू सक्सेशन अमेंडमेंट एक्ट 2005 यानी इसके बारे में हमने पढ़ा था, जिसमें हमने पढ़ा था कि अकॉर्डिंग टू this law यानी इस कानून के मुताबिक जो हमारी बेटी बेटा है, बेटी है और उसकी जो मदर हैं, जितनी भी मदर हों, चाहे एक दो तीन जितनी भी हों, तो हर एक को इक्वल शेयर मिलेगा। फैमिली की जो प्रॉपर्टी है उसमें से हर एक को इक्वल शेयर मिलेगा। फॉर एग्जांपल अगर ए, हमारे जो एक पर्सन है उसके पास तीन तीन यहाँ पर हाउस हैं, ओके, तीन हाउस हैं, तो अगर उसके तीन, एक बेटी है, एक बेटा है, यानी एक सन है, एक डॉटर है और एक एक उसकी वाइफ है यानी इनकी माँ, तो हर एक को एक एक मकान मिलेगा, इसको भी एक मिलेगा, इसको भी एक मिलेगा, इसको भी एक मिलेगा, इक्वल शेयर मिलेगा। जैसा मुस्लिम्स के अंदर जो वन जो बेटी होती है यानी डॉटर जो होती है उसको वन थर्ड मिलता है और जो जो सन होगा उसको यहाँ पर दो हिस्से मिलेंगे, ठीक है ना। तो इस तरह हिंदू के अंदर ऐसा नहीं होता, बल्कि उनके अंदर इक्वल्स यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉपर्टी होती है।
सो ये कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन थी। Similarly new laws have been enacted to control pollution and provide employment और बहुत सारे न्यू लॉज जो हमने यहाँ पर हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव उन्होंने यहाँ पर इनेक्ट किए, जिससे हम पोल्यूशन को कंट्रोल करते हैं और हम, हमें एम्प्लॉयमेंट भी उन लॉज से मिलती है। How do people come to think the purpose of new laws in necessary? लोग जो हैं वो कैसे जानते हैं कि जो न्यू लॉज जो हैं, हमारे नए जो कानून बनते हैं, उनका पर्पज़ क्या है और वो क्यों नेसेसरी हैं। You will read more about this in the next section. आप बहुत सारा इसके बारे में जानोगे नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। सो, यहाँ पर कुछ यहाँ पर ये एक्सरसाइज है। The word arbitrary has been used earlier in this book and you have read what the word me, uh, means in the glossary of chapter first. The word sedition ha- has been included in the glossary of this chapter. Read the glossary description of both words and then answer the following question. Sedition के बारे में यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि सेडिशन के बारे में हमने पढ़ा, उसको पढ़ो और यहाँ पर इस चीज़ का आप आंसर दो। State one reason why you think the Sedition Act of 1870 was arbitrary. आप बताओ कि सेडिशन एक्ट जो है वो क्यों आर्बिट्ररी है और in what ways does the Sedition Act 1870 contradict the rule of law? Rule of law को वो किस वे में कंट्राडिक्ट करता था? ओके, तो ये एक्सरसाइज थी हमारी। So how do new laws come about? तो न्यू लॉ जो हैं वो कैसे वजूद में आते हैं? न्यू लॉ जो हैं वो कैसे वजूद में आते हैं? तो यहाँ पर जो हमारा पार्लियामेंट है, जो हमारा, जो हमारी असम्बली है, जो हमारा संसद है, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल यहाँ पर प्ले करता है। न्यू लॉ जो हम बना, जो बनते हैं उनको बनाने के अंदर पार्लियामेंट का बहुत बड़ा रोल होता है। यहाँ पर क्या होता है, there are many ways through which this take place and it is often different group in society that raise the need of particular law. यहाँ पर बहुत सारे वेज हैं, बहुत सारे तरीके हैं जिनसे न्यू लॉ बनते हैं और यहाँ पर सोसाइटी के अंदर बहुत सारे ऐसे ग्रुप हैं जो इस बात को रेज़ करते हैं, यानी न्यू लॉ जो पर्टिकुलर लॉ है उसकी डिमांड को रेज़ करते हैं और फिर पार्लियामेंट जो होती है, पार्लियामेंटेरियन जो होते हैं वो वो लॉ बनाते हैं, ठीक है ना। An important role of the parliament is to be sensitive to the problem faced by the people. यानी पार्लियामेंट का एक रोल ये भी है कि वो जो लोगों की प्रॉब्लम्स होती हैं उनसे वो वाकिफ़ हों। Let us read the following story, understand how issue of domestic violence was brought to the attention of parliament and the process adopted for this used to become law. यानी हम एक स्टोरी यहाँ पर नीचे पढ़ेंगे, उसमें हम देखेंगे कि जो एक इशू था, यानी डोमेस्टिक वायलेंस का एक इशू था, वो किस तरह पार्लियामेंट के अटेंशन में आया और फिर इस पर किस तरह लॉ बना, ठीक है ना। ये हम पढ़ेंगे, एक स्टोरी यहाँ पर हमें बताई गई है, ठीक है ना। Domestic violence refer to the injury of harm or threat or injury of or harm. ये डोमेस्टिक वायलेंस जो है इसका मतलब होता है कि किस कोई भी इंजरी, हार्म या कोई भी थ्रेट जो हम या हम किसी को इंजरी देते हैं, ज़ख्मी कर देते हैं, किसी को हम हार्म करते हैं, या फिर हम किसी को हार्म का मतलब, इंजरी का मतलब होता है हम फिजिकली या किसी को इंजरी करते हैं, हार्म का मतलब होता है फिजिकली भी या फिर हम उसको मेंटली कोई टार्चर देते हैं, ठीक है ना।
और थ्रेट या फिर हम किसी को धमकी देते हैं या फिर कोई इंजरी देते हैं हाँ वो हो गया। Caused by an adult male यानी कोई भी अडल्ट मेल है उससे हम अगर किसी भी आ, हम किसी कोई भी अडल्ट मेल अगर ऐसे ऐसे काम करेगा यूजुअली दी हस्बैंड मतलब बहुत बहुत मौक़ों पर हस्बैंड जो है अगेंस्ट his wife यानी इस पूरी लाइन को आप समझो तो आपको समझ आएगा डोमेस्टिक वायलेंस क्या होता है। डोमेस्टिक वायलेंस का मतलब होता है कि जो हस्बैंड है, यानी जो हस्बैंड है, वो अगर अपनी वाइफ को इंजरी करे, वो अपनी वाइफ को धमकी दे, अपनी वाइफ को हार्म करे तो उसको हम डोमेस्टिक वायलेंस कहते हैं okay injury may be caused by physically beating up the woman or by emotionally abusing her injury जो होती है वो या तो हम उसको फिज़िकली बीट करते हैं फिज़िकली मारते हैं, या फिर हम उसको इमोशनली अब्यूज़ करते हैं। यानी फिज़िकली मारने का मतलब हम डंडे से किसी, अगर कोई हस्बैंड जो है वो अपनी वाइफ को डंडे से मारता है या फिर वो उसको इमोशनली अब्यूज़ करता है। फॉर एग्जांपल जो हस्बैंड है वो अपनी वाइफ को आ, आ, मतलब वो उसको अब्यूज़ करने लगे उसको गालियाँ देने लगे उसकी माँ की उसकी बाप की गालियाँ देने लगे या उसकी भाई बहनों की गालियाँ देने लगे तो इसको हम इमोशनली अब्यूज़ कहेंगे। Abuse of the women can also include verbal sexual or economic abuse abuse का मतलब होता है उसको वर्बली अब्यूज़ करना गालियाँ देना सेक्सुअली अब्यूज़ करना यानी उसके साथ मतलब उसकी इंटेंशन ना हो सेक्स करने की फिर भी वो उसके साथ सेक्स करना चाहे या फिर उसको इकनॉमिक अब्यूज़ करना यानी उसको हम पैसे यानी जो हस्बैंड होगा वो अपनी वाइफ को अगर पैसे ना देगा उसकी जो ज़रूरत है वो ज़रूरत पूरी ना करे तो इस तरह इसको भी हम अब्यूज़ कहते हैं। The Protection of Women from Domestic Violence Act 2005 extend and understanding the term domestic uh, to include all women who live or have lived together in shared house with the male member who is uh, perpetrating the violence. यानी यहाँ पर यह हमें बताया गया था जो प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन जो एक्ट डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2005 है उसको 2005 में एक्सटेंड किया गया और यहाँ पर डोमेस्टिक वायलेंस जो है इसके अंदर एक चीज़ और इंक्लूड की गई। डोमेस्टिक वायलेंस जो है इस डोमेस्टिक जो है इसके अंदर एक चीज़ और इंक्लूड की गई कि कोई भी कोई भी वुमेन जो है वो अगर किसी भी शेयर्ड हाउस के अंदर रहती है किसी भी मेल मेंबर के साथ तो उस वो भी डोमेस्टिक के अंदर आएगी, ठीक है ना? यानी शेयर्ड हाउस के अंदर एक वुमेन जब मेल मेंबर के साथ रहेगी तो उसको हम यहाँ पर कहेंगे कि ये डोमेस्टिक है। सो, अब जो हम पढ़ने जा रहे हैं जो ये स्टोरी बोर्ड है इसके इसमें जो हम पढ़ेंगे इससे आपको समझ आने वाला है कि कोई भी लॉ किसी भी इशू के ऊपर जब बनता है तो कैसे बनता है यानी कोई भी इशू पार्लियामेंटेरियन के सामने किस तरह आता है और डिफरेंट जो सोसाइटी के अंदर जो ग्रुप होते हैं वो किस तरह किसी भी इशू को रेज़ करते हैं। तो यहाँ पर हमें जो डोमेस्टिक वायलेंस का जो लॉ बना था उसके बारे में एक पूरी जर्नी बताई गई है कि किस तरह वो जो डोमेस्टिक वायलेंस का जो इशू था जो हमने ऊपर पढ़ा डोमेस्टिक वायलेंस के बारे में ये डोमेस्टिक वायलेंस पार्लियामेंटेरियन की अटेंशन में कैसे आया पार्लियामेंटेरियन के सामने कैसे आया और फिर उन्होंने इसके ऊपर कैसे लॉ बनाया। तो 2006 की यहाँ पर बात हो रही है।
यानी यहाँ पर कुसुम और जो शाजिया हैं ये वुमेन ऑर्गेनाइजेशंस में काम करती हैं और ये जो protection of women for domestic violence act जो पास हुआ इसके अंदर इसकी जो लॉन्ग जर्नी है इसको ये याद कर रही है। ओके, यहाँ पर यहाँ पर शाजिया जो है ये बोल रही है कुसुम से, did you read today's newspaper, isn't it a great day for women. क्या आपने आज का न्यूज़पेपर पढ़ा? 2006 में ये पूछ रही है, ये जो औरत है ये इससे पूछ रही है कि क्या आपने आज का न्यूज़पेपर पढ़ा? आ, क्या ये जो और ये जो आ, क्या आपको नहीं लगता है कि आज का जो दिन है वुमेंस के लिए, जो औरतें हैं उनके लिए बहुत ग्रेट डे है? यहाँ पर कुसुम इनसे बोल रही है कि not just women, violence free homes will benefit everyone. Kusum बोल रही है कि ये सिर्फ वुमेन के लिए नहीं बेनिफिट है, बल्कि यहाँ पर जो वायलेंस फ्री होम अगर होगा, यानी ऐसा होम, ऐसा हाउस जहाँ पर वायलेंस ना हो वुमेन के ख़िलाफ़, तो वो जो घर होगा वो हर एक के लिए बेनिफिट होगा, क्योंकि उसके अंदर जो बच्चे होंगे, उसके अंदर जो और हज़रात जो मेल या औरतें होंगी उनके लिए ये बेनिफिट होगा, क्योंकि वहाँ पर वायलेंस नहीं हो रही होगी। ठीक है ना। Kusum, it's taken such a long time to get this law passed. ये जो बहुत लंबा अरसा था, यानी बहुत लंबा अरसा लगा इस इस एक्ट को पास होते होते, इस लॉ को बनते बनते। It began with establishing the new need for new laws, यानी ये जो है it began with establishing the need for new law. तो आपको नहीं लगता है कि ये जो इससे हमें पता चला कि न्यू लॉ भी और न्यू लॉ की भी ज़रूरत हमें पड़ेगी। ओके, सो यहाँ पर आप पीछे जाता है, पीछे ये जो स्टोरी बोर्ड में हम पीछे जाते हैं, बहुत पीछे, अप्रैल 1991 में, a typical day at their office, यानी अपने ऑफिस में उनका एक टिपिकल डे था। तो यहाँ पर क्या होता है कि ये जो यहाँ पर ऑफिस के अंदर जो लेडी बैठी हैं, इनके पास दो लेडीज़ यहाँ पर आती हैं। तो एक जो लेडी है ये बोलती है I need advice, मुझे एडवाइस चाहिए। My husband beaten me, one minute मैं इसको थोड़ा जूम करता हूँ। My husband beat beats me, my husband beats me up, I haven't told anyone so far. यानी आप मुझे एक एडवाइस करो, मेरा जो हस्बैंड है उन्होंने मुझे मारा और मैंने अभी तक इसका किसी को नहीं बताया। I feel so ashamed, मुझे बहुत शर्मिंदगी हो रही है। I can't go on like this any more, मैं और नहीं ऐसे कर सकती, मैं और नहीं ऐसा जी सकती। But I haven't no way nowhere to go, लेकिन मुझे कहीं जाना भी नहीं है। ओके, यानी ये जो लेडी है, यहाँ पर जो लेडी खड़ी हैं, इनको यहाँ पर अपने हस्बैंड के द्वारा यहाँ पर इनको बीट किया गया है और ये यहाँ पर इस लेडी के पास आई हैं और उनको बोलती हैं कि मुझे एडवाइस करो कि मुझे इस तरह मारा गया और मैं अब ऐसा नहीं मैं ऐसे नहीं रह सकती और ना ही मैं कहीं जा सकती हूँ, मुझे ना ही कोई और शेल्टर है। और दूसरी जो लेडी हैं वो बोलती हैं कि मेरे जो मेरे साथ इल ट्रीटमेंट हुई है, मेरा जो सन है और मेरे जो डॉटर हैं, डॉटर इन लॉ हैं, उन्होंने मेरे साथ इल ट्रीट इल मुझे इल मेरे साथ इल ट्रीटमेंट की है, मेरे साथ अच्छा बर्ताव नहीं किया, बुरा सलूक किया है। दे वर्बली अब्यूज़ मी, उन्होंने मुझे गालियाँ दी। I have no access to my bank account, they may even throw me out. यानी मेरा बैंक अकाउंट के साथ कोई एक्सेस नहीं है और वो मुझे अक्सर बाहर निकाल देते हैं घर से। ओके।
उसके बाद यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर भी ऐसी कुछ सिचुएशन बनी हुई है। 1991 की बात हो रही है, यानी 2005 में तो कानून बनाना है कि 1991 की बात कर रहा है कि अभी तक कानून नहीं था उस वक्त सोसाइटी के अंदर, ऐसा कोई डोमेस्टिक वायलेंस के ख़िलाफ़ कोई भी कानून नहीं था। तो उस वक्त लोगों की क्या हालत थी, लोग किस तरह अपनी शिकायतें करते थे। I do I do not want to go to the police, मैं पुलिस में नहीं जाना चाहता। I just want to stop the violence, मुझे वायलेंस ख़त्म चाहिए, ठीक है ना। ये औरत जो है ये बोल रही है इस पर्सन को, okay. I just don't want to be thrown out of the house I am living in, यानी मुझे मैं मैं चाहती हूँ कि मुझे अपने घर से जहाँ से मेरा जहाँ पर मैं रहती हूँ मुझे वहाँ से बाहर ना निकाला जाए। यानी इसके पास गई थी, अब ये इसके पास आई हैं और ये ये लेडी इसको बोलती है कि यार मेरे साथ जो बुरा होता है, मेरा जो हस्बैंड मेरे साथ बुरा करता है तो मैं नहीं चाहती वो मेरे साथ ऐसा करे, मुझे वायलेंस स्टॉप चाहिए बस। तो ये लेडी बोल रही हैं, ये जो लेडी बोल रही हैं उसको बोल रही हैं कि मुझे घर से बाहर ना निकाला जाए, मैं इतना ही चाहती हूँ। Unfortunately the existing law is a criminal one and does not offer these option. यानी ये जो पर्सन है ये इसको बोलता है कि जो अभी का जो लॉ है, अभी का जो ये इस डोमेस्टिक वायलेंस के ऊपर लॉ है, तो ये लॉ क्रिमिनल वन है और ये लॉ ऐसे ऑप्शन यहाँ पर प्रोवाइड नहीं करता है, यानी ऐसे ऑप्शन यहाँ पर प्रोवाइड नहीं करता है। यहाँ पर अगर हम देखें तो throughout the nineteen nineties a need of new laws was raised in different forms, यानी नाइनटीन नाइन्टीज़ के पूरे जो साल था उसके बाद भी, यानी नाइनटीन नाइन्टी के बाद भी यहाँ पर जो एक न्यू लॉ यानी डोमेस्टिक वायलेंस के ख़िलाफ़ का जो लॉ की ज़रूरत हर एक फॉर्म पर इसकी इस इस चीज़ की यहाँ पर आवाज़ उठाई जाती थी कि हमें डोमेस्टिक वायलेंस के ख़िलाफ़ एक न्यू लॉ चाहिए, क्योंकि जो एग्जिस्टिंग लॉ है उसमें कोई ऐसी बातें होती नहीं है जो औरतों के साथ घर में जो बर्ताव होता है, जो उनको गालियाँ दी जाती हैं, तो वो वो तो यहाँ पर बात ही नहीं, किसी लॉ के अंदर यहाँ पर बोला ही नहीं गया है गया है तो हमें न्यू लॉ चाहिए। यहाँ पर अगर हम देखें तो पब्लिक हियरिंग हो रही है यहाँ पर, यानी यहाँ पर कोई ऑफिशियल्स हैं, गवर्नमेंट ऑफिशियल हैं, वो पब्लिक हियरिंग यहाँ पर कर रहे हैं, यानी अवाम की यहाँ पर सुन रहे हैं, अवाम के मसाइल सुन रहे हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि जब इन्होंने अवाम की मसाइल सुने तो अब यहाँ पर ये बोलती हैं we have heard testimony of several women, हमने कुछ वुमेन्स जो थे उनकी गवाही यहाँ पर सुनी। We have seen that womens want protection against being beaten, यानी वुमेन जो हैं, हमने ऐसा देखा कि वुमेन जो हैं वो चाहती हैं कि हमें मार पिटाई से यहाँ पर प्रोटेक्शन चाहिए, जो उनको मार पिटाई होती है घर के अंदर उससे उनको यहाँ पर प्रोटेक्शन चाहिए। The right to continue living in shared household and often temporary relief, और यहाँ पर उनको ये ये हक चाहिए कि वो अपने शेयर्ड हाउस के अंदर कंटिन्यू रहें और यहाँ पर उनको टेम्प्रेरी रिलीफ भी प्रोवाइड किया जाए। यानी अगर फॉर एग्जांपल कोई पर्सन है, कोई मेल है, वो अपनी फीमेल से अलग रहता है, यानी फीमेल के साथ वो अपने जो संबंध है वो नहीं रखता है, अपनी अपनी यानी अपनी घर वाली जो उसकी होगी, अपनी वाइफ जो होगी उसके साथ वो नहीं रहना चाहता है, तो वो अगर वो औरत अलग रहती है, उसी हाउस के अंदर रहती है, तो उसको जो मेल है वो उसको टेम्परेरी रिलीफ भी प्रोवाइड करे, क्योंकि पैसे की ज़रूरत तो पड़ेगी उसको। या अगर फॉर एग्जांपल वो जो पर्सन है उसने इस वाइफ को तलाक दे दिया है, डाइवोर्स दे दिया है, तो उसको आ, कुछ टाइम, कुछ अरसे के लिए जिस जो कानून के अंदर, लॉ के अंदर लिखा है, तब तक उसको वो रिलीफ प्रोवाइड करे। तो यहाँ पर उसको शेल्टर भी यहाँ पर प्रोवाइड होना चाहिए। We need a new civil law to address this issue. यहाँ पर ये बोलती हैं, ये जो ऑफिशियल्स हैं ये बोलती हैं कि हमने, हमें पता चला कि अब यहाँ पर हमारी सोसाइटी के अंदर एक सिविल लॉ की यहाँ पर ज़रूरत है जिसके अंदर ये ऐसे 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 इशू यहाँ पर एड्रेस होने चाहिए। तो हम किस तरह हम देखते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता गवर्नमेंट ऑफिशियल जो हैं, गवर्नमेंट तक बात यानी पार्लियामेंटेरियन जो हैं उन तक बात पहुँचने लगी है, क्योंकि डिफरेंट जो सोसाइटी के अंदर जो यहाँ पर ग्रुप्स थे उन्होंने किस तरह बात उठाई। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो नाइन्टी नाइनटीन नाइन्टी नाइन में अगर हम देखें तो यहाँ पर जो कलेक्ट, यहाँ पर लॉयर्स, कलेक्टिव लॉयर्स, बहुत सारे lawyers, group of lawyers, law student और जो एक्टिविस्ट हैं नेशनल वाइड, उन्होंने यहाँ पर क्या किया, consultation took in lead draft of domestic violence. यहाँ पर उन्होंने कंसल्टेशन यहाँ पर लेनी स्टार्ट की और डोमेस्टिक वायलेंस के ऊपर ड्राफ्टिंग उन्होंने स्टार्ट कर दी। Prevention and protection bill, domestic violence prevention and protection bill के ऊपर उन्होंने ड्राफ्टिंग स्टार्ट कर ली और this bill, this draft bill was widely circulated. और ऐसी जो उन्होंने इन students, in groups, in lawyers, group of lawyers और जो एक्टिविस्ट थे उन्होंने जो यहाँ पर ड्राफ्टिंग की थी यानी डोमेस्टिक वायलेंस बिल की, तो ये वाइडली यहाँ पर सर्कुलेट होने लगी। अब क्या होता है यहाँ पर हम आगे देखते हैं। तो यहाँ पर ये जो लेडी हैं, यहाँ पर हम देखें what about same monetary relief. यहाँ पर the definition of domestic violence should include physical, economic, sexual, verbal and this emotional abuse. यानी जो डोमेस्टिक, यहाँ पर ये लेडी बोलती हैं कि इस बिल के अंदर हमें जो डोमेस्टिक वायलेंस की डेफिनेशन है इसके अंदर फिजिकल, इकोनॉमिक, सेक्सुअल, वर्बल जो ये जो अब्यूज़ होते हैं ये भी यहाँ पर इंक्लूड करने चाहिए। ओके, यहाँ पर ये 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 लेडी बोलती हैं, ये जो लेडीज़ बोलती हैं यहाँ पर कि the law should cover any women living with a shared domestic space, they should be protected from being evicted from the shared house. यानी ये ये बोलती है कि जो लॉ है, जो न्यू लॉ है, ये ऐसा होना चाहिए जिस लॉ के अंदर जो भी वुमेन किसी शेयर्ड हाउस के अंदर रहती है, यानी किसी ऐसे हाउस के अंदर आती है जहाँ पर उसका मेल भी हो, तो उसको उस हाउस से बाहर ना निकाला जाए, यानी इसके ख़िलाफ़ उसको प्रोटेक्शन चाहिए, ठीक है ना, इस लॉ के अंदर। यहाँ पर ये जो लेडी बोलती है, ये ये बोलती है कि what about some monetary relief, यानी ये बोलती है कि वुमेन जो है उनको तो मॉनेटरी रिलीफ भी चाहिए, तो उसके मतलब क्या है। तो इस तरह हम देखते हैं कि हर एक जो फॉर्म है उस पर किस तरह इस लॉ की नीड की ज़रूरत की यहाँ पर बातें हो रही हैं। Meeting were held at different organisations, यानी बहुत सारी मीटिंग होने लगी जब ये लॉ ड्राफ्ट होने लगा, जब डिफरेंट स्टूडेंट्स एक्टिविस्ट के अंदर जो अपने अपनी जगह पर उन्होंने इस तरह ये ड्राफ्टिंग स्टार्ट की तो यहाँ पर मीटिंग्स होने लगी ऑर्गेनाइजेशन के दरमियान, ठीक है, बहुत सारी जो ऑर्गेनाइजेशन हैं उनके दरमियान। The women's movement want a new law, new law on domestic violence, यानी इन्होंने कहा, ये जो बोलती हैं कि जो वुमेंस जो मूवमेंट है, औरतों की जो मूवमेंट है, वो चाहती हैं कि डोमेस्टिक वायलेंस पर न्यू लॉ होने। If government should introduce in the parliament, the government should introduce it in parliament soon, तो गवर्नमेंट को चाहिए, सरकार को चाहिए कि पार्लियामेंट के अंदर इस लॉ को, इस बिल को बहुत जल्दी इंट्रोड्यूस कर दें और फिर इसको लॉ बना दें। यहाँ पर ये जो लेडी हैं ये कहती हैं this bill was none of what we have been suggested, यानी बिल वैसा ही होना चाहिए जो हम बोल रहे हैं, ये लेडी बोल रही है जो हम सजेस्ट कर रहे हैं वो एस वही बिल होनी चाहिए, पार्लियामेंट के अंदर जानी चाहिए। Finally the bill was introduce in parliament in two thousand two, यानी फाइनली अगर हम बात करें, अगर यहाँ से हम यहाँ आए तो फाइनली हम अगर हम देखते हैं कि फाइनली क्या होता है कि पार्लियामेंट के अंदर 2002 के अंदर यहाँ पर बिल इंट्रोड्यूस हो गई, यानी डोमेस्टिक वायलेंस के ऊपर जो बिल थी वो यहाँ पर इंट्रोड्यूस हो गई पार्लियामेंट के अंदर। और ये लेडी कहती हैं कि बिल वैसा ही होना चाहिए जैसा बिल हम चाहते हैं। अब यहाँ पर ये जो लेडी ये बोलती हैं we must oppose the bill in its present form, यानी बिल जो है हमें उसको अपोज करना है, उसको हमें अपोज करना है। ओके, यहाँ पर ये लड़की बोलती है let's have a press conference, चलो हम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। We could also start an online petition, और हम ऑनलाइन पिटिशन भी स्टार्ट करें। ओके, यहाँ पर अगर हम देखें तो सेवरल वुमेंस जो हैं, सेवरल वुमेंस जो हैं, वुमेंस ऑर्गेनाइजेशन जो हैं, National Commission for Women made submission to the Parliamentary Standing Committee. कुछ वुमेंस ऑर्गेनाइजेशन ने और जो नेशनल कमीशन फॉर वुमेन जो बनी है उन्होंने पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी जो है उनके सामने एक सबमिशन रखी, उनके सामने एक दरख्वास्त रखी जिसमें उन्होंने कहा, यहाँ पर ये जो है इन्होंने कहा कि एस्टीम्ड मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्री, यानी इन्होंने पार्लियामेंट्री जो स्टैंडिंग कमेटी है उनके मेंबर से कहा the present bill must be changed, यानी जो प्रेजेंट बिल आपने पेश किया पार्लियामेंट के अंदर उसको चेंज किया जाए। We do not agree with the definition of domestic violence being propose, यानी हम डोमेस्टिक वायलेंस की जो डेफिनेशन इस बिल के अंदर दी गई है हम उससे यहाँ पर रजामंद नहीं हैं। The law needs to provide to provide for temporary custody of children. यहाँ पर ये लेडी बोलती हैं, ये बोलती हैं कि लॉ के अंदर एक चीज़ और भी होनी चाहिए, इस बिल के अंदर एक चीज़ और भी आप यहाँ पर, यहाँ पर एक चीज़ और भी लिखो कि जो चिल्ड्रन की कस्टडी होती है वो किसके पास होनी चाहिए, टेम्परेरी जो कस्टडी होगी वो किसके पास होनी चाहिए। यानी अगर एक पर्सन जो है, एक मेल जो है वो अपनी वाइफ को यहाँ पर तलाक देता है, डाइवोर्स देता है, तो उसके जो चिल्ड्रन होंगे उनकी कस्टडी किसके पास रहेगी, तो ये भी इस डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के अंदर आनी चाहिए। ओके, तो दिसंबर 2002 में क्या होता है कि the standing committee should The standing one minute please यहाँ इसको मैं थोड़ा सा ऐसे कर लेता हूँ। In December 2002, the Standing Committee submitted its uh, recommendation to the Rajya Sabha and there were also tabled in the uh, Lok Sabha. Okay, यहाँ पर क्या होता है स्टैंडिंग कमेटी जो है वो अपनी जो सबमिशन है वो यहाँ पर अपनी रिकमेंडेशन राज्यसभा के सामने रखती है और फिर लोकसभा के सामने भी वो इसी रिकमेंडेशन को रख देती है, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या होता है committee reports accepted the most of the demand on the women's group यानी इस स्टैंडिंग कमेटी ने, यानी जो कमेटी थी, उन्होंने जो वुमेंस की डिमांड थी, जो ऊपर वुमेन डिमांड कर रही थी, इनकी बहुत सारी डिमांड को यहाँ पर माना गया एक्सेप्ट किया गया। Finally a new bill was introduced in the parliament दो फाइव 2005 के अंदर फाइनली क्या होता है कि न्यू बिल जो है, एक न्यू बिल यहाँ पर इंट्रोड्यूस की गई, जिसके अंदर बहुत सारी जो डिमांड्स थी वो पूरी यहाँ पर की गई। After being passed in both house of parliament यानी दोनों हाउस ऑफ़ पार्लियामेंट लोकसभा के अंदर भी और राज्यसभा के अंदर के भी जब ये बिल पास हो गई तो इसको प्रेसिडेंट के सामने पेश किया गया और प्रेसिडेंट ने इसको इसके ऊपर अपना साइन किया, इसको अपना एसेंट दिया और फिर जाकर क्या हुआ 2006 के अंदर एक न्यू लॉ बना, protection of women for domestic violence act came into force in 2006 तो इस तरह ये लॉ बनकर तैयार हुआ। सो यहाँ पर क्या होता है कि एट प्रेस कॉन्फ्रेंस इन 2000 अक्टूबर 2006 यानी 2006 के अंदर अक्टूबर 2006 के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है लेडीज़ की तो यहाँ पर क्या होता है this law is a first in recognising women's right to violence free home and provide a comprehensive definition of domestic violence तो इस लॉ के ऊपर यहाँ पर डिस्कशन होती है अब, क्योंकि न्यू लॉ बनकर तैयार हो गया सोसाइटी के अंदर पहुँच गया। अब क्या होता है कि यहाँ पर डिस्कशन लार्ज स्केल पर डिस्कशन हुई और यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस होने लगी। तो यहाँ पर देखो, इन्होंने कहा कि जो लॉ है, इसने वुमेंस राइट को यहाँ पर एक्सेप्ट किया और जो women's right to free violence यानी वो औरतों का एक हकूक़ है कि फ्री वायलेंस यानी वायलेंस फ्री होम उनको चाहिए और एक डोमेस्टिक वायलेंस की जो कंप्रहेंसिव डिफिनीशन यहाँ पर रखी गई, जिसके अंदर फ़िज़िकल अब्यूज़ लाया गया, जिसके अंदर वर्बल अब्यूज़ भी लाया गया, जिसके अंदर इमोशनल अब्यूज़ भी लाया गया तो ये कंप्रहेंसिव डोमेस्टिक वायलेंस की इससे पहले क्या होता था डोमेस्टिक वायलेंस की सिर्फ़ इंजरी हम इंजरी को कह देते थे कि डोमेस्टिक वायलेंस है, लेकिन अब इमोशनली इकोनॉमिकली वर्बली इमोशनली जितने भी अब्यूज़ होते हैं तो इसके, इसको डोमेस्टिक वायलेंस के अंदर रखा गया, ठीक है ना? यहाँ पर ये जो लेडी है, ये बोलती हैं इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर this law this is a civil law aimed at aimed at providing relief to million of women including views uh, mothers daughter and sister affected by violence in their homes. यानी ये जो लॉ है यहाँ ये लॉ मिलियन ऑफ़ वुमेन जो हैं उनको यहाँ पर रिलीफ प्रोवाइड करता है जिसके अंदर मदर्स आती हैं डॉटर्स आती हैं सिस्टर सिस्टर आती हैं जितनी भी वुमेन्स हैं डोमेस्टिक वायलेंस इनके साथ होता है तो वो वो वुमेन्स जो हैं उनको ये लॉ यहाँ पर रिलीफ प्रोवाइड करेगा। द प्रेस कॉन्फ्रेंस कंटिन्यू तो प्रेस कॉन्फ्रेंस कंटिन्यू रही और यहाँ पर क्या हुआ?
This law is a very significant step because it recognize यानी ये जो लॉ है ये बहुत ही असल में यहाँ पर ये क्वेश्चन करती है इनसे, ठीक है ना? यहाँ पर देखो ये क्वेश्चन करती है, ये जो लेडी है इनसे क्वेश्चन करती है why is this an important law यहाँ पर ये क्वेश्चन किया why is this an important law ये इंपॉर्टेंट लॉ क्यों है? ये लॉ क्यों इतना ज़रूरी है? अब ये जो इनसे ये क्वेश्चन का आंसर देते हुए कहती हैं कि ये लॉ है, ये बहुत ही सिग्निफिकेंट स्टेप है क्योंकि इन्होंने रिकॉग्नाइज़ किया। किसको रिकॉग्नाइज़ किया? The right of women the right of women to live in a shared house यानी वुमेन का एक हक शेयर्ड हाउस के अंदर रहना, ये इसने यहाँ पर रिकॉग्नाइज़ किया, तस्लीम किया इसको, माना इसको। Women can get a protection order against any further violence यानी वुमेन जो है एक प्रोटेक्शन ऑर्डर यहाँ पर गेट करती है, हासिल करती है कोई किसी भी फर्दर वायलेंस के ख़िलाफ़ okay women can get monetary relief meet their expense including medical cost women जो है, औरत जो है वो शेयर्ड हाउस के अंदर मॉनेटरी रिलीफ यहाँ पर यहाँ पर गेट कर सकती है और जो उनके, उसके मेडिकल एक्सपेंसेस आते हैं वो भी यहाँ पर, वो यहाँ पर हासिल करेगी। Now begins another long journey अब ये जो लेडी है, ये इससे बोलती है वुमेन एक्टिविस्ट जो है इनको बोलती है कि अब हम एक और लंबी जर्नी यहाँ पर स्टार्ट करें। तो यहाँ पर ये बोलती है yes now governments has to ensure that this law implemented and enforced अब ये बोलती है कि अब हमें यहाँ पर एक चीज़ और यहाँ पर जोर देना है कि गवर्नमेंट जो है वो इस चीज़ को इंश्योर कराए कि हाँ वो इसको, इस लॉ को ग्राउंड लेवल पर अब यानी जो लॉ बनकर तैयार हुआ, इस लॉ को अब ग्राउंड लेवल पर यहाँ पर इसको इम्प्लीमेंट करे, ठीक है ना? ग्राउंड लेवल पर इसको इम्प्लीमेंट करे, तभी हम कहेंगे कि ये सक्सेस है गवर्नमेंट की, तभी हम कहेंगे कि इस लॉ का कोई फ़ायदा है। तो गाइस ये हमने बहुत ही लंबी स्टोरी पढ़ी इस वुमेन प्रोटेक्शन एक्ट की, किस तरह वुमेन प्रोटेक्शन एक्ट बनकर तैयार हुआ, वजूद में किस तरह आया, पहले इसके इसकी जो ये इशू जो था इसको किस तरह रेज़ किया गया। तो इसी को, इसी के साथ हम जो इस इस लेक्चर को हम यहीं पर रोकते हैं, क्योंकि बहुत लंबा लेक्चर हो गया, लगभग थर्टी एट मिनट का। यहाँ पर थोड़ा सा और भी है, हम इसको भी पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम अपने लेक्चर को यहाँ पर स्टॉप करते हैं। तो यहाँ पर हमने देखा कि जो ऊपर एग्जांपल, जिस एग्जांपल से हमने समझा कि लॉ किस तरह बनते हैं, यहाँ पर हमने देखा कि जो सिटीज़न है उनका क्रूशियल रोल है, वो पार्लियामेंट को किस तरह हेल्प करते हैं। कोई भी न्यू लॉ बनता है, लोगों की जो कंसर्न होती है किसी भी लॉ के अंदर, वो किस तरह हेल्प करती है पार्लियामेंट को न्यू लॉ बनाने में। From establishing the need for a new law to its being passed, यानी न्यू लॉ को इस्टेब्लिश करना, फिर उसको पास करना, हर स्टेज के ऊपर जो सिटीज़न है उनकी वॉइस सुनी जाती है और उनकी वॉइस को क्रूशियल एलिमेंट माना जाता है। उनकी वॉइस हर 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 ज़राए से सुनी जाती है, जैसा टीवी रिपोर्टर्स जो होते हैं वो भी उनकी वॉइस पार्लियामेंट तक पहुंचाते हैं, न्यूज़पेपर जो होते हैं वो भी पहुंचाते हैं उनको, उनकी आवाज़ को, यानी लोकल लोकल जो लोग होते हैं, सिटीज़न जो होते हैं उनकी आवाज़ को। Editorials, radio broadcast, local meetings, all of which help in making the work that parliament does more accessible and transparent to the people. यानी पार्लियामेंट इसी इन्हीं चीज़ों से, इन्हीं इन्हीं टीवी चैनल से और मीडिया से ट्रांस ट्रांसपेरेंट होते हैं पीपल्स के द्वारा, पीपल्स के ओर। सो इससे हमें समझ आया कि जो न्यू लॉ कोई भी बनता है तो उसमें जो लोग हैं, जो आम जो सिटीज़न हैं, उनका कितना अहम रोल है और लॉ जो बनता है वो ग्राउंड लेवल पर जो इश्यूज़ होते हैं उनको जो पार्लियामेंट के जो पार्लियामेंटेरियन है वो उनको किस तरह समझते हैं, उनके जो इश्यू, लोगों के जो इश्यूज़ होते हैं वो उनको किस तरह देखते हैं, किस तरह समझ समझते हैं। तो ये सब चीज़ें हमने यहाँ पर पढ़ी। I hope कि आपको ये सब चीज़ें समझ आई होंगी। तो आज के लिए इतना ही। अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम मज़ीद जानेंगे और उसके बाद जो हमारी एक्सरसाइज है हम उसको करेंगे। सो so, मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।